नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चिरपरिशे दोस्तों पस्तित हूँ आप सभी की सेवा में एक बहधिम हतो पूर्ण जानकारी को ले करके जिहां क्या होता है सुबह बासी मुह गर्म पानी पीने से जानकर आपको हैरानी होगी और आप इस फायदे को जानकरके जरूर हर सुबह गर्म पानी पीएंगे पानी हमारे स्वास्थी का एक खास हिस्सा है स्वास्थी की दृष्टी से देखा जाए तो रोजाना आठ से दस ग्लास पानी पीना अति आवश्यक है क्योंकि पानी पीने से हमारे शरीर में हड्यों में चिकना हट रहती है और जिससे हमें च इतनी ही होती है जितनी गर्मी में पाणी पीते हैं। इसलिए आज हम आपको बताते हैं कि ठंड के अंदर पाणी को ठोड़ा गुणगुना करके पीना चाहिए। जिससे पानी के अंदर भर पूर मात्रा की पुर्त्य होती है और इससे सर्दी भी नहीं लगती है रोज सुबह जल्दी उठकर थोड़ा गुनगुना यानि कि गर्म पानी पीना चाहिए जिससे हमारा पेट भी साफ हो जाता है पानी को अमरित कहा गया है वास्तों में पानी का कोई भी विकल्ब ही नहीं है इस धर्ती पर और हमारे शरीर में 70 प्रतिशत पानी है पानी शरीर के लिए अति अनिवार्य है पानी हमारे शरीर को बहुत से खतरनाक बिमारियों से बचाता भी है पानी हमारी तवचा को मुलायम और चमकदार बनाता है अगर हमें यह मालूम हो कि हमें किस समय कितना पानी पीना है कैसे पानी पीना है तो हमें से किसी को भी समान ये परिश्थिती में डॉक्टर के पास जाना ही नहीं पड़ेगा यदि आप लागातार साथ दिन तक सुबह खाली पेट खाना खाने के बाद गर्म पानी पीते हैं तो आपको इसके फायदे महसूस होने लगेंगे जिसके कारण आप इसको हमेशा पिएंगे गर्म पानी क्यों पीना चाहिए मेडिकल साइन्स के अनुसार नित्य सुबह खाली पेट गर्म पानी पीने से कब्ज और गैस जैसी पेट की तमाम समस्याएं दूर रहती हैं लेकिन गर्म पानी पीना अति उत्तम है गर्म पानी क्या सेवन करने से शरीर के तमाम विशैले तत्व बाहर निकल जाते हैं रोजाना सुबह एवं दिन में दो तीन बार गर्म पानी पीने से शरीर बिल्कुल स्वस्थ रहता है तवचा चमकने लगती है युवावस्था में चेहरे पर मुहां से पिंपल्स एकने छोटे छोटे दाने फुनसियां एक आम बात है अधिकतर केल मुहां से तहली तवच किल मुहां से ऐसी ही समस्या हैं जिसको लेकर लड़कियां काफी परिशान रहती हैं क्योंकि यह समस्या आम तोर पर टीनेज और युवावस्था में अधिक होती हैं हलांकि अधिक उम्र में भी इस तरह की समस्या परिशान करती है दरसल मुहां से तवचा में जलन और पिं रूप से नहीं करता है जिसकी वजह से जो भी टॉक्सिक बाहर आ जाना चाहिए वो नहीं आ पाता है तथा रक्त में जहरीले पदार्थ फैल जाते हैं और वह इस रूप में बाहर निकलते हैं पिंपल से बचने के लिए ऐसे भोजन जिनमें स्टार्च प्रोटीन वसा अधिक हो उनका सेवन करना चाहिए सफेद चीनी कड़क चाय अचार कॉफी रिफाइंड सॉफ्ट ड्रिंक्स आइसक्रीम मैधे से बनी हुई चीजों से बचना चाहिए आप गर्म पानी पीने के फायदों के बारे में जिहां गर्म या हलका गुंगुना पानी पीने के चमतकारिक फायदे सुबह जल्दी उठकर गर्म पानी पीने से हमारे शरीर की पाचन क्रिया तेज होती है और खाने का डिकंपोजीशन बढ़ता है सुबह गुंगुना पानी पीने से हमारा वेट कम होता है इससे हमको बहुत ज्यादा फायदा मिलता है गुनगुना पानी हमारे शरीर का तापमान सही रखता है यानि के बढ़ा देता है उम्रे से पहले बुढ़ापा आना यह एक बड़ी समस्या है खास तोर पर यह महिलाओं में देखी जाती है सुबह उठकर गुन इससे हमारे शरीर का circulation ठीक रहता है पानी को उबालते हुए जब उसका चौथाई हिस्सा जल जाए अर्था तीन हिस्सा पानी ही बचे तो ऐसा पानी पीना श्रेश्ट होता है ऐसा गर्म पानी का सेवन हमारे शरीर के वाद कफ और पित तीनों ही दोशों को समाप्त करता है नित्य सुबह खाली पेट एम रात्री को खाने के बाद गर्म पानी पीने से पीट की सभी समस्याइं खत्म होते हैं और गैस जैसी समस्याइं निकट भी नहीं आती हैं गर्म पानी त्वचा के लिए राम बाण है अगर आपको त्वचा संबंधी परिशानिया रहती हैं त्वचा में किल मुहा से भी निकलते हैं तो नित्य सुबह शाम एक गलास गर्म पानी चाई की तरह चूसक्या लेते हुए पिना शुरू कर दें इससे आपकी त्वचा अगर कोई व्यक्ति पथरी की समस्या से परिशान है तो वह सुबह शाम दोनों समय भोजन करने के पास चात एक गलास गर्म पानी का सेवन आवश्य ही करें गले में टॉंसिल होने पर या गला खराब होने पर गर्म पानी पीने से या फिर उसमें एक चुटकी नमक डालकर क अब जसे रहत मिलती है गर्म पानी वजन घटानी में भी बहुत मददल होता है रोज सुबह खाली पेट गर्म पानी में आधा निम्बू एम एक चमच्छंच सेहद मिला करके पीने से शरीर स्लिम होता है हर रोज एक गलास गरम पानी में एक निम्बू का रस, काली मिर्च एवं काला नमक डाल कर पीने से पीट का भारी पन दूर होता है और भूख भी खुल करके आती है बुखार में गरम पानी पीना अधिक लाफ दायक होता है जो काम में गरम पानी पीने से बहुतारा मिलता है इससे कफ और सर्दी शिग्र ही दूर हो जाते हैं तो दोस्तों ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ते हैं एक और बेहदी महतोपून जानकारी को ले करके तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों